न्यूस नाव लाइव हर जुर्म का पर्दापाश प्रिंस कितनी प्यारी लाइन है उस प्यारी सी प्रेवर से लिए हुए ये प्यारी लाइन और ये सच है कि वो उपर वाला ही वो पावर हाउस है और हम उनसे शक्ती लेते हैं पावर लेते हैं किसी भी काम को करने की किसी भी चीज को करने की हम पावर शक्ती उन उपर वाले से लेते हैं और अगर इस दुनिया में कोई सबसे kind होटिर, soft होटिर है ना तो वो सिर्फ परमात्मा है, वो उपर वाली God है वो हमारे हर सुख दुख में हमारा साथ देते हैं और याद रखना अगर हमारी कोई help करे ना करे बट अगर हम उन उपर वाली पर सचे दिल से उन्हें याद करें, उन पर विश्वास रखीना तो वो हमारी हर सुख सुख में हमारी मदद करेंगे इस पर एक छोटी सी स्चोड़ी आपके साथ share करती हूँ एक बार अकपर ने बिर्बल से एक सवाल पूछा और कहा कि इस दुनिया में सबसे बड़ा कौन है, मैं या फिर भगवान तो विर्बल ने बोला कि आप महाराज तो अकपर ने बोला कि तुम अपनी बुद्धी मानी के लिए पूरी दुनिया में जाने जाते हो पर तुम इतने चाक्लूस कैसे हो सकते हो तो अकपर ने बोला कि तुम अपने राजा को भगवान से बड़ा बताते हो तो विर्बल ने बोला महाराज, जब आपके राजे में कोई गल्ती करता है तो आप उसे कड़ी से कड़ी सजा देते हो और उसे राजे से निकाल देते हो पर वो भगवान कोई भी गलती करे तो वो भगवान अगर कोई उनसे दिल से माफी मांगी तो भगवान उन्हें माफ कर देते हैं तो तब अगवर को समझ आया कि अगर वो भगवान पूरी दुनिया को समालता है तो और उन्हें माव भी कर देता है अगर कोई गलती करे तो तो मैं इतना स्ट्रिक्ट इतना सक्त कैसे हो सकता हूँ तो प्रिंस, गॉड हमसे क्या चाहते हैं, गॉड हमसे चाहते हैं, कि हम कुछ चाहिम उनके साथ पेंट करें, उनसे कुछ अच्छी अच्छी बाते करें, अपनी दिल की फीलिंग्स उनके साथ शेयर करें, और मैं अगर अपने बारे में बताऊ ना, तो मैं अपनी सुबह की शुरुआत गौड से गुड मॉर्निंग से करती हूं और रात को गौड को गुड नाइट करना कभी नहीं भूलती है और मैं जो भी काम करूँ इसमें गौड को जरूर अपने साथ रखती हूं क्यों कि गौड मेरे बेस्ट फ्रेंड है और मामा मुझे हमेश्ञा कहती है कि जहां कभी आपको कोई हेलप हो और मामा बापा भी आपके हल्प के लिए जल्दी नहीं पहुछ पाए na तो सिर्फ गौड ही है जो आपकी है फ्रूर करेंगी तो मैं अब गौड को हमेश्चा अपने साथ रखती है और वो एक प्रिटिक्शन लियो की तरह हैं और मुझे अच्छे से याद है कि विन आ वस इन फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास तब मैंने गॉड इस मैं बेस्ट वेंड पर एक पोयम बोली थी और उसमें मैं क्लास तेविन इंटर क्लास में मैं को फर्स्ट प्राइज मिला था क्योंकि वो मेरी दिल की फीलिंग्स थी मेरी एक पोयम ही नहीं बलकि वो मेरी दिल की फीलिंग्स थी और उसकी कुछ तो लाइंस नापके साथ शेर करूंगी I got a friend who is powerful above all he hears me every time when I ask and call offering his hand when he see me down friends मैं आप सबसे कहना चाहूंगी कि God को अपना best friend बना लो और कोई भी situation है तो God को जल दी से बुला लो आपके help के लिए ज़रूर आएंगे और कभी कभार ऐसा होता है कि आप God से continuously कुछ मांगते है और हमारी वो विश हमारी वो demand पूरी नहीं हो पाती है मां जानती है कि वो से उसका नुकसान होगा बहुत लॉस होगा इसलिए मां से चाहूं नहीं देती बच्चा मां को कंदा बोलता है कुछ भी बोलता है बट मां उसे वो चाहूं नहीं देती क्योंकि मां को पता है कि वो चीज़ उसको हाम करेगी तो वैसे ही भगवान को भी पता है कि हमारे लिए क्या अच्छा है और क्या भुरा तो भगवान भी हमें वो नहीं देता है जो हमें अच्छा लगता है बलकि वो देता है जो हमारे लिए अच्छा होता है तो अपनी लाइफ को खुल के जियो और अपनी लाइफ का remote control उस उपर वाली के हाथ दे तो अपनी लाइफ को खुल के चीए, हसते रहिए, मस्कराते रहिए Because life is so beautiful